एक महतुपूर्ण पहलू ये है कि जितना खाना चाहिए, लोग उससे कहीं जादा खा रहे हैं। पहले भोजन और दूसरे भोजन में आठ घंटे का अंतर होना चाहिए। आपको जो भी स्वास्त संबंदी समस्याएं हैं, उनमें से कम से कम 50% छे हफ़ते में ठीक हो जाएंगे। नमस्कारम सद्गुरू, भारत में पवित्र दिनों पर उपवास रखनी की परंपरा प्राचीन समय से चली आ रही है। लेकिन बहुत से भारतियों को लगता है कि ये अवग्यानिक और अतारकिक है। लेकिन अब उप्चार से होने वाली उटोफेजी पर हुए शोध को नोबल प्रुसकार दिया गया है। मैं खुद इस साल कभी कभी पवास रखने लगा हूँ। तो ऐसे फाइदमन पुरानी परंपुराओं को धकिया नूसी क्यों बताया जाता है। और फिर पस्चमी समर्थन मिलने के बाद तुरंट लगू किया जाता है। क्योंकि आपकी तवचा का रंग सही नहीं है। मैं इस बारे में 40 सालों से बोल रहा हूँ। ठीक है। और मैंने हजारों लोग देखें, जो स्वस्थ और खुशाल हो जाते हैं, सिर्फ इस लिए कि वे हर समय इंधन नहीं भरते रहते जबकि टंकी बह रही हो। योग केंद्र में सभी लोग सुबह 10 बजे खाते हैं और शाम को 7 बजे। हम बहुत सी शारिरिक गतिविधिया करते हैं। आश्रम के अंदर गाडिया नहीं हैं, वो एक बड़ी जगा है, सभी या तो चलते हैं या साइकल चलाते हैं। डाइनिंग हॉल जाने के लिए भी एक किलोमीटर चलना पड़ता है, ऑफिस जाने के लिए भी आधे से एक किलोमीटर चलना पड़ता है। इस तरह लोग हर समय शारे रिक काम करते रहते हैं। तो हर कोई दो पहर साड़े तीन या चार बजे तक काफी भूखा होता है। वे काफी भूखे होते हैं। लेकिन हमने उसे जीवन का एक हिस्सा बना लिया है। क्योंकि पेट खाली होना और भूख लगना दो अलग लग चीज़े हैं। भूख मतलब आपकी उर्जा का स्तार कम हो रहा है। लेकिन पेट खाली होना अच्छा है योग विज्ञान में और आज आधनिक विज्ञान भी इस से सहमत हो रहा है। लेकिन जो हम अपने अनुभव से जानते हैं, वहां तक पहुँचने के लिए आप करोणों डॉलर खर्च करेंगे, क्योंकि शोध सिर्फ इसी बारे में है कि कितने लाग डॉलर, ये ऐसा ही है. आपका शरीर और आपका दिमाग सबसे अच्छे से तभी काम करता है, जब आपका पेट खाली हो. तो हम हमेशा सुनिश्चित करना चाहते हैं, कि हम इस तरह से खाएं, कि हम चाहे जितना भी खाएं, हमारा पेट जादा से जादा दो से धाई घंटे में हमेशा खाली हो जाए. तो हम हमेशा भूके सोने जाते हैं लोगों को लगता है कि वे सो नहीं सकते सो सकते हैं ओसतन 25 सालों तक ओसतन मैं बस 2.5 से 3 घंटे सोया इन दिनों मैं थोड़ा जादा सो रहा हूँ मैं 3.5 से 4.5 घंटे के बीच सो रहा हूँ जबकि मैं बहुत जादा यात्राइं कर रहा हूँ बहुत जादा यात्राओं से मेरा मतलब है अगर मैं अगले कुछ दिनों की यात्रा बताऊँ तो आप कुर्सी से गिर जाएंगे हाँ क्या मैं आपको बताऊँ नहीं ज़रूरी नहीं है क्यूंकि अगले दस दिन में मैं पांच अलग अलग देशों में रहूँगा वहाँ मुझे नहीं पता कितने कारिक्रम होंगे हर तरह के कारिक्रम तो आप ये सिर्फ इसलिए कर पाते हैं क्यूंकि आप जरूरत से ज़ादा नहीं खाते ये बहुत महतुपून है हर कोई दो बार खाता है मैं आम तोर पर सिर्फ एक बार खाता हूँ शाम को साड़े चार पांच बजे क्योंकि मुझे पसंद नहीं कि मैं प्लेट के सामने बैट कर चिंता करूँ कि कितना खाना है मुझे अच्छे से खाना पसंद है तो अगर मैं शाम साड़े चार या पांच बजे खाता हूँ तो फिर अगले दिन ही खाता हूँ क्या ये काफी है? क्या मैं ठीक लग रहा हूँ? हलो? मैं आपके मरीजों जैसा नहीं दिख रहा है न? मैं आपके पास नहीं आऊंगा क्योंकि शरीर में कोई भी जरूरी सुधार और शुद्धी तब होती है जब आपका पेट खाली हो ये बहुत जरूरी है वरना कोशिकाओं के स्तर पर शुद्धी नहीं हो पाती आप चीजें इखटी करते हैं फिर हर तरह के परिशानिया होती है पहली चीज है शरीर में आलस्य आलस्य के कई स्तर होते हैं अगर आपने उन सभी पर ध्यान ना दिया हो तो जितना समय आप सोते हैं वो आलस्य है आप सभी यहां सोने आए हैं या जीने के लिए हैं ना? यहां मतलब यहां नहीं, मेरा मतलब है जीवन में, आप जीना चाहते हैं या जीवन जीना चाहता है है ना, लेकिन क्योंकि आपने अमेरिकी डॉक्टरों की बात की, तो यह अब यहां भी शुरू हो गया है सभी अमेरिकी डॉक्टर्स कहते हैं आपको कम से कम 7-8 गंटे सोना चाहिए इसका मतलब है आपके जीवन के एक तिहाई हिस्से में आपको सोना चाहिए 2-3 गंटे और टॉलेट नहाने और खाने वगएरा में चले जाते हैं तो आपके जीवन का 50% हिस्सा बस रख रखाव में चला गया मान लीजिए आपके पास एक मोटर साइकल या कार है जो एक महिने में एक बार सर्विस के लिए जाती है तो उसे रखना ठीक है मगर वो महिने में 15 दिन की सर्विस लेती हो तो ये परेशानी है, है की नहीं बहुत से लोगों ने अपने सिस्टम को परेशानी बना लिया है क्योंकि उनका अपना शरीर उनके जीवन में एक बहुत बड़ी रुकावट है वो जो भी करना चाते हैं, उनका शरीर उनके करने नहीं देता तो इसके कई पहलू है एक महतुपूर्ट पहलू ये है कि जितना खाना चाहिए, लोग उससे कहीं जादा खा रहे है सिर्फिस लिए, क्योंकि उनके कहा जाता है कि आपको जादा खाना चाहिए, वरना आप कमजोर हो जाएंगे नहीं, अपने शरीर को ठीक रखने का एक तरीका है आज हर कोई कम इंधन लेने वाली कार और मोटर साइकल बनाना चाहता है इसका मतलब क्या है? अगर मशीन कुशलता से चलेगी, तो कम इंधन खर्च होगा तो अगर यहां बैठे हुए, आप बहुत आराम में हैं, तो यह कम इंधन लेगी अगर आप हर समय ऐसे होंगे तो यह और जादा भोजन मांगेगी, यह आपको विवश करेगी तो यह नया नाम intermittent eating, आपको देखना चाहिए, अमेरिका में लोग हमारे कारिकरमों में आते हैं, हमारे कारिकरम दस से बारा घंटे चलते हैं तो लेकिन वे कुछ biscuit या कुछ और लाते हैं, वे कहते हैं मुझे sugar problem है, इसलिए मुझे खाना पड़ता है, मुझे खाना ही पड़ता है मैं कहता हूँ, आप बस यहां रहें, आप नहीं मरेंगे, मैं सुनिशित करूँगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मेरे कारिकरम में कोई मर जाए, ठीक है मैं यह सुनिशित करूँगा, पहले दिन, नहीं, नहीं, मुझे खाना पड़ेगा तीसरे दिन तक, वे सब कुछ छोड़ देते हैं, बारा घंटे बिना भोजन के बैठते हैं, और वो बिल्कुल ठीक रहते हैं देखे, सेहत ऐसी चीज नहीं है, जिसे आप बाहर से बनाते हैं सेहत आपको भीतर से पैदा करनी होती है अगर कुछ परेशानी हो, तो आप बाहरी मदद ले सकते हैं हर समय अगर आपको कोई परेशानी है, मतलब क्या? आप एक खराब मशीन है हाँ? हर समय आपको कोई परेशानी है, क्यों? इसे ऐसे नहीं डिजाइन किया गया है इसे सेहत के लिए बनाया गया है आपके शरीर की हर कोशिका को सेहत पैदा करने के लिए बनाया गया है, है न, वे सभी सेहत पैदा करने के लिए महनत कर रही हैं, सिवाए आपके, तो योग में कम से कम आठ घंटों के अंतराल के सला दी जाती है, एक भोजन से दूसरे भोजन के बीच आठ घंटे का अंतर होन अगर आप कुछ और चीजे करें जो आपको फिलाल थोड़ी कठोर लग सकती हैं, अगर आपके जीवन में कोई छोटा योग अभ्यास है या कोई ध्यान की प्रक्रिया है, तो आप देखेंगे कि 90 प्रतिशत समस्याएं चली जाएंगी, 10 प्रतिशत अगर फिर भी रहती हैं तो उनका उपचार हो सकता है, फिलाल हेल्थ केर सिस्टम कुछ ऐसा हो गया है, मुख्य रूप से जहां भारी इंशॉरेंस पॉलिसी होती हैं, लोग हर तरह का कच्रा खाते हैं और पीते हैं और डॉक्टर को जाकर कहते हैं, मुझे ठिक करो, यह ऐसे काम नहीं करता, इंगु एंगु